हेलो छेंसे, वैलकम बैक टो मरा चैनल, कैसे हो आप समोच है, आज यहाँ आप सब ठीक होंगे, तो यहाँ पर आपको बताया जागा कि आप करेला की जो भूजीया है, वो कैसे बना सकते हैं, सबसे पहले करेला, वो बारी कट कर लेंगे, मिर्च को तीच अटड़ों में कट क तो यहां पर थोड़ा सा मेर्च एड़ करेंगे मेर्च और तील को आपस में अच्छे तरीकिसे चटक नहीं देंगे और यकीन मानिए कि आपको भरोसा ही नहीं होगा कि वही करेला है जो बहुत करवा होता है मतलब इस प्रोसेस से अब बनाएंगे ना तो मतलब काफी है तक क करेला को तो आप भूली जाने वाले हैं सिर्फ करेला याद आने वाली है आपको ऐसा होने वाला क्योंकि ममी के हां दूजे ना लग ऐसा होता है ना ममी पता नहीं ममी कैसे बनाती है ना कि कभी ऐसा लगता ही नहीं कि हम वही करेला की बुचिया खा रहा है जो हमीशा करवा होता है तो यहांपे क्या करीगे कि कराला को बां होने तक इसको अच्छे तरीके से करेंगे और वीडियो कैसी ड़ने इस हमोगी नहीं चाहिए वह भी हमें पताईएगा अब क्या करेंगे आदा चोटा चमश हम यहां पे पर naaf डालेंगे स्वाधनुसरसे यहां पर नमाद है और इसको तरिकर से मिक्स करेंगे से यहाहरे नमाद से कम देख सकते हैं कि दर फैस डिले पर से कैस बाते जाएंगे और सभी बैस को डाल के देंगे मैं हैसा बनके त्यारो गजा लिए कि कफिया तक आप कबीज़ करवा भी था आप सिर्फ करवा को याद करने ले क्रवा करलno को तुường हो खाने के बाद जरूर देखिये गा इस तरीके से तक करवा पंजह होता है करला का दूर हो जाता है तो इस तरीके से आप बनाके बाद अपने घर भी ज़रूर ट्राय करना और इसको छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद बीच पीच में चलाते रहेंगे और इसको क्या करेंगे कि धब देंगे मतलब भूह बॉनों जाए गा मतलब फ्राय हो जाएका करळा का जो भूह जा है तो Nanow फिर सकते हैं कि हमारे sözच काफिय तक करळा कभूज़ी है जो पूंच ड्क फ्राय हो जुकًखा है तो यहां पर हम सीद्धा सफ करके दिखाेंगे और sorry guys मोरे में बहुत मुझे प्रोब्लम हो रही है सर्दी की वजह से सर्दी नहीं होती ना तो मैं आपको बहुत अच्छे से explanation करके बताती कीन बताईएगा comment box में की explanation भी कैसा था तो देख सकते हैं कि कुछ रही है हमारी serving आई हो आज का वीडियो को बहुत ही पसंद आगा वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरू कर लीजिए का वीडियो दिखने के लिए आपको अजिल से धनी बाद मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए बाबाई एंटिक एंट सेफ